Hello my dear friends, welcome back to fun in pathshala. आगे हम कंटिन्यू करते हैं relation between electric field and electric potential. बात बाकी का इससे पहले मैं इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में भी पढ़ा चुका हूँ, पोटेंशियल के बारे में भी पढ़ा चुका हूँ, है ना, और पोटेंशियल डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कैसे कैलकुलेट करते हैं वो सारी चीज़ें बता चुका हूँ। आज हम इलेक्ट्रिक फील्ड का और Electric Potential का रिलेशन देखते हैं क्या होता है। देखो एक बात सुनना मेरी दोस्त, ये जैसे कि मान लो मेरे पास कोई चार्ज है प्लस क्यू चार्ज, जिसकी इलेक्ट्रिक फील्ड ये है, ठीक है, और इसकी चार्ज की वजह से पोटेंशियल तुमने पढ़ी थी, क्या होती है, B equal to K Q upon R. Feel लेना, फील। अच्छा, मैं अगर मान लो यहाँ पे एक पॉइंट लेता हूँ, मैं यहाँ पे एक पॉइंट लेता हूँ तो उसका पोटेंशियल मान लो बी वन है, एक पॉइंट मैं यहाँ पे लेता हूँ तो उसका पोटेंशियल क्या होगा, बी टू। अब इनमें से बड़ा कौन सा होगा, जाहिर सी बात है बी टू बड़ा होगा, बी वन छोटा होगा। पूछो क्यों, क्योंकि चार्ज से आर डिस्टेंस दूरी लेंगे ना, आर जितनी ज्यादा छोटी होगी उतना ज्यादा पोटेंशियल होगा। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। इलेक्ट्रिक यानी देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है, ऐसे ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड के जैसे जैसे हम अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, यहां आऊंगा तो पोटेंशियल और बढ़ जाएगी, और चार्ज के जैसे जैसे करीब आऊंगा Electric Potential बढ़ जाएगी, ठीक है। सेम इसी तरीके से इसको समझो। देखो होता क्या है, जैसे कि मानो मेरे पास ये कोई चार्ज है, है ना, अब मैं इसको आगे, मान लो यहाँ पे मेरा पोटेंशियल बी है, मैंने अगर इसको डी आर डिस्टेंस आगे खींचा, डी आर डिस्टेंस में आगे लेके आया ऐसे करके पुचुक, मैंने इसको पुचुक करके आगे रख दिया, रख दिया यहाँ पे, तो उसका जो पोटेंशियल है वो बी प्लस डी बी बढ़ जाएगा, ठीक है, बी प्लस डी बी बढ़ जाएगा। तो एक बात बताओ मेरे को, मैं यहां पर लिख सकता हूं E equal to D B upon D R, ठीक है, E equal to D B upon D R. अब यहाँ पे ये रिलेशन होता है, लेकिन इसमें जो साइन होता है वो माइनस का आता है। ये साइन ये इंडिकेट कर रहा है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में जाओगे तो वहां पर क्या होगा, पोटेंशियल बढ़ेगा, वहां पर क्या होगा, पोटेंशियल बढ़ेगा, ठीक है। बढ़ने वाली फील आ रही है कि नहीं आ रही? तो ये तो इसका मेन रिलेशन हो गया। इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, ये तुम सबको पता है। लेकिन एक बात बताना, देखो देखो पोटेंशियल ग्रेडियंट नाम की एक चीज होती है, पोटेंशियल ग्रेडियंट। ग्रेडियंट का मतलब समझ रहे हो ना, किसी भी चीज में अगर मैं लेंथ से डिवाइड दे देता हूं, किसी भी चीज में मैं अगर लेंथ से डिवाइड दे देता हूं, यानी बी मान लो यहाँ पे बी था और मैं यहाँ से एल डिस्टेंस दूरी चला तो पोटेंशियल कम हो जाएगा, बी वन है यहाँ पे मान लो, अब बी टू हो गया एल डिस्टेंस दूरी चलने के बाद, तो जो पोटेंशियल है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जाते कम हो रहा है क्योंकि वो डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ ये डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है, जो कि मैंने एल बोल दिया। तो पोटेंशियल ग्रेडियंट से ये समझो, जहां कहीं भी ग्रेडियंट लग जाता है और जिस चीज के आगे लगता है उसमें लेंथ का डिवाइड लगा देते हैं, तो पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या हो गया, बी अपॉन एल, जो कि इक्वल है इलेक्ट्रिक फील्ड के, लेकिन साइन किसका आएगा, नेगेटिव का, ठीक है। तो ये चीज तुम समझे, वो उसके लिए है कि एक छोटा डीबी है, मतलब छोटा सा पोटेंशियल बढ़ रहा है छोटी सी डिस्टेंस आगे चलने के बाद, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस देखो ना, B minus B plus dB कितना होगा, डीबी तो होगा, कितनी डिस्टेंस चली हमने जब डी आर चली तब, ठीक है। तो ये एक तो ये वाला फॉर्मूला हो गया। अगर तुमसे सिर्फ बोले कि भाई साहब हमको निकालना है क्या, मैग्नीट्यूड, तो E equal to delta V upon L mod में, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड इस तरीके से निकाल सकते हो, साइन के साथ मत लेना, है ना, सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना हो। अच्छा अच्छा, अगर तुमसे कहा जाए कि नहीं हमको तो सिर्फ पोटेंशियल चाहिए, तो इस वाले फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हो, dB upon D R, D R का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो क्या आ जाएगा, minus E dot D R, है ना। अब एक बात बताओ, इसको इंटीग्रेट करोगे नहीं करोगे, तो ये इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि अभी मैं तुमसे पूछूंगा भी इसके ऊपर, ठीक है। तो अच्छा, अगर तुमसे पूछा जाए कि भैया पोटेंशियल, जैसे कि हमारे पास ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, प्लस चार्ज ये माइनस चार्ज, तो तुम सबको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे तुम पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म में बताओ, ये ई दे रखा होगा, अब तुमसे कहेगा कि इन दोनों के बीच की दूरी डी है तो पोटेंशियल बताओ, तो कुछ नहीं कुछ नहीं करना, E equal to B upon L, समझ में आ गई बात मोड में, तो ये वाला फॉर्मूला लगा दोगे, है ना। इसी तरीके से एक और चीज सुनो, बढ़िया, ये मेन और इंपॉर्टेंट टास्क है तुम्हारे लिए। जैसे कि यहाँ पे ये फॉर्मूला देखो, ये ये कहना चाह रहा है कि dB equal to E dot D R होता है, ठीक है, माइनस का साइन, है ना, ई डॉट डी आर होता है। अब मैं जब डॉट प्रोडक्ट हटाऊंगा ई डॉट डी आर, ठीक है, अब यहां से मैं डॉट प्रोडक्ट हटाऊंगा तो क्या आएगा, dB equal to E R cos theta, समझ में आ गई बात, है ना, E R cos theta, dB छोड़ो, यहाँ पर बड़ा बी ले लो पोटेंशियल, तो ये क्या हो जाएगा, E R cos theta minus का साइन, है ना, डॉट प्रोडक्ट हट चुका है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं अगर मेरे को कहीं पोटेंशियल निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड में तो उसका ई कॉस थीटा वाला कंपोनेंट लूंगा या फिर आर कॉस थीटा वाला कंपोनेंट लूंगा, लेंथ के फॉर्म में अगर निकालना होगा तो ये वाला फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, B equal to minus E R cos theta, है ना। तो इसको भी देख लो, इसकी भी शक्ल देख लो, ये रिलेशंस हैं, इतने सारे तरीके से ये इस्तेमाल हो सकते हैं। आगे कुछ क्वेश्चंस करते हैं इनके ऊपर। देखो, in a uniform electric field E equal to 30 newton coulomb, जैसे कि and all side of triangle is two metre, एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, साइड कितनी है टू मीटर, ओके, सारी साइड, तो ये सिक्सटी डिग्री का एंगल हो जाएगा क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल है। अब बोला क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ये है, चलो है ना। अब इसमें जैसे कि मान लो ए पॉइंट ए दे रखा है, बी पॉइंट ए दे रखा है, सी पॉइंट ए दे रखा है, तो तुमसे पूछेगा ये कि अच्छा B A minus B B बताओ, यानी ये potential difference बताओ, और B C minus B B बताओ, तो कैसे बताओगे? देखो साइन भी होता है, पोटेंशियल नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। तो एक बात बताओ, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में, हाँ ये पॉइंट है ना, नोट करके लिख लो पहले, note in the direction, in the opposite direction of electric field, ठीक है, potential energy नहीं, यानी potential energy नहीं, पोटेंशियल सिर्फ, पोटेंशियल इज इंक्रीजेस, ओके। ये बात याद रहेंगी तो कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे। अब एक बात बताओ, ये मेरे पास टू मीटर डिस्टेंस दे रखी है, इलेक्ट्रिक फील्ड ई ये है, यानी कि ऐसे इस डायरेक्शन में दे रखी है, जिसकी वैल्यू कितनी है थर्टी न्यूटन पर कूलम दे रखी है ना। अब एक बात बताओ, थर्टी न्यूटन पर कूलम और मेरे को क्या निकालना है, B A minus B B, यानी फाइनल क्या है अपना, बी फाइन ए फाइनल हो गया, फाइनल माइनस इनिशियल होता है ना, तो ये फाइनल है, ठीक है, और ये इनिशियल है। तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना दे रखा है, सिक्सटी डिग्री दे रखा है ना इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में और इसके बीच में। तो यहाँ पे डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला लगाओ ना, B A minus B B, यानी इसको मैं लिख सकता हूँ delta B A B equal to कितना हुआ बताओ, ई डॉट डी आर, यानी थर्टी ई डी आर तो है नहीं यहाँ पे, छोटी डी आर नहीं है तो टू मीटर लिखो ना डायरेक्ट। इन दोनों के बीच में एंगल कितना हुआ, कॉस सिक्सटी। समझ में आ गई बात? थ्री टू या सिक्स, सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू है ना, सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, डेल्टा बी ए बी जो आएगा वो आएगा कितना, थर्टी है ना, वोल्ट। एक बात बताओ मेरे को, एक बात पूछ रहा हूं मैं तुमसे, क्या मैंने ये सही लिखा है, क्या ये मेरा साइन सही है? देखो मैंने तुमको अभी अभी बताया कि मैं अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में जाऊंगा, ऐसे ऐसे जा रहा हूं, ऐसे ऐसे जा रहा हूं, तो एक पॉइंट तो ये मिला, सुन रहे हो ना, बी पॉइंट, तो मैं कह सकता हूं हमेशा बी पॉइंट की पोटेंशियल ज़्यादा होगी और बी ए की कम होगी, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में ये ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर चुका है, या ये कह लो ये ज़्यादा आगे रखा है, ये ज़्यादा पीछे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे B A minus B B हो रहा है, जबकि बी बी सबसे बड़ा है, बी बी सबसे बड़ा है, तो ये नेगेटिव में आएगा कि पॉजिटिव में? तो जाहिर सी बात है ये नेगेटिव में आएगा। और फॉर्मूला भी यही होता है, minus E dot D R cos theta, तो पहले से ही माइनस ले लेते तो भी ठीक है, नहीं इस तरीके से सोच के भी माइनस ले सकते हो। बात समझ में आ गई? अच्छा।
ये तो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन हो गया, इससे सरल क्वेश्चन करते हैं। मान लो ए पॉइंट ये है, बी पॉइंट ए है, सी पॉइंट ए है, डी पॉइंट ए है। अब इनके पोटेंशियल के रिलेशन बताना है कि भैया बी ए ज़्यादा है या बी ए बी ज़्यादा है या बी सी ज़्यादा है या बी डी ज़्यादा है, कौन सा इनमें से ज़्यादा है। ये दोनों एक ही पोजीशन पर रखे हैं, ठीक है। तो देखो अगर इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करने के लिए बोल दूं तुमसे, तो तुम सबको पता है ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर की तरफ है, इसके अपोजिट डायरेक्शन में जाऊंगा तो पोटेंशियल बढ़ेगा। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूं जो सबसे ज्यादा पोटेंशियल होगा वो बी सी का होगा, ठीक है, और बी डी का, इन दोनों में से किसका ज्यादा होगा। यहाँ पे बी सी और बी डी तो इक्वल हो जाएंगे, इसको कलर चेंज करते हैं पेन को, बी सी और बी डी तो यहाँ पे इक्वल हो जाएंगे। उसका मतलब ये है कि दोनों के दोनों इक्विपोटेंशियल सरफेस पे हैं। आगे बता रहा हूँ, बस पांच मिनट का इंतजार करो, मैं ये बताने वाला हूँ इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है। दोनों के दोनों इक्विपोटेंशियल सरफेस पे हैं, यानी कि अगर दोनों एक ही लाइन पर रखे हैं ऐसे, ठीक है, जो लाइन परपेंडिकुलर है इलेक्ट्रिक फील्ड के, तो उस पूरी लाइन पर, उस पूरी लाइन पर पोटेंशियल सेम होगा, इसलिए ये इक्वल है। और इससे छोटा कौन सा होगा, बी वाला, तो बी बी, इससे छोटा कौन सा होगा, ए वाला, तो बी ए। इस तरीके का कुछ रिलेशन आएगा इसमें। समझ में आ गई मेरी बात? अच्छा, धाकड़ तरीके से समझ में आ रही है, सब कुछ एक्शन में चल रहा है, मस्ती लग रही है कि नहीं लग रही क्लास में? देखो भैया फिजिक्स में मस्ती नहीं होगी अगर सीरियस तरीके से कुछ पढ़ना चाहते हो तो, है ना। लेकिन हमारा काम है मस्ती करके पढ़ाई करना, तो मस्त तरीके से हमें पढ़ाई जो है समझ में आ जाती है माय डियर फ्रेंड। अच्छा, तो ये देखो three point A B C lie in a uniform electric field of five into ten to the power three. ये five into ten to the power three electric field newton per coulomb में दे रखा है, ठीक है। अब एक बात बताओ, फाइंड द Potential difference. चलो मान लो कि एक पॉइंट यहाँ पे दे रखा है ऐसे, थ्री पॉइंट्स कुछ इस तरीके से दे रखे हैं, मैं बता रहा हूँ, ए बी सी, और ये 90 डिग्री का एंगल हो गया, ठीक है। और ये जो दूरी है इसको बोलते हैं हम टू मीटर, हाँ इसको बोलेंगे थ्री मीटर, और इसको बोलेंगे हम फोर मीटर, ठीक है। अब हमसे पूछा जाए कि ऐसा है भैया B A minus B B का Potential difference क्या होगा और B C minus B A का Potential difference क्या होगा, बताओ। तो क्या कहोगे, क्या जवाब दोगे आप? अपनी क्षमताओं का उपयोग करके इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे? देखो साफ साफ बोलना उससे कि भाई साहब देखो ए पॉइंट और बी पॉइंट इक्विपोटेंशियल पे हैं, दोनों पॉइंट का पोटेंशियल जो है सेम होगा, क्योंकि जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड में, आगे मैं पूरा बताने वाला हूँ इक्विपोटेंशियल पूरा टॉपिक है पढ़ाने वाला हूँ, है ना। जब भी किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम 90 डिग्री का एंगल बनाएं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से, तो उनके हर पॉइंट का जो पोटेंशियल है वो सेम होगा। तो जो बी ए होगा वही बी बी होगा। हाँ रफ हो गया पूरा। जो बी बी होगा, जो बी बी होगा वही बी ए होगा। तो पहला क्वेश्चन तो यही सॉल्व हो गया कि भाई साहब B A equal to B B, इसीलिए B delta B A B क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। समझ में आ गई बात? चलो दूसरे को सॉल्व करते हैं, दूसरे पर बार बार करते हैं। देखो B C minus B A पूछ रहा है, सी पॉइंट ए है, ए पॉइंट ए है। अभी अभी मैंने बताया B A equal to B B है, तो मैं ये कह सकता हूँ अगर मेरे को B C minus B A निकालना है तो क्यों ना मैं B C minus B B निकाल लूँ, दोनों तो बराबर है ना, B C minus B A निकाल लो चाहे B C minus B A निकाल लो, बराबर है कि नहीं है? तो एक ही बात है ना, चाहे बी का पोटेंशियल माइनस कर दूं चाहे ए का माइनस कर दूं। तो मैं यहां से यहां तक ये वाली दूरी लूंगा तो ये आसान हो गया ना निकालना मेरे लिए। तो मैं इसको कह सकता हूं जो B C minus B B आएगा, निकालूंगा मैं यही और लिखूंगा मैं ये B C minus B A जो हो जाएगा इसके बराबर हो जाएगा। और ये कैसे निकालना है देखो, थ्री मीटर डिस्टेंस है, इलेक्ट्रिक फील्ड तो मैं पता ही है, यानी E dot D R cos theta, लेकिन साइन किसका लोगे, माइनस का। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, five into ten to the power three, distance पूरी डिस्टेंस ले लो, डी आर थ्री है ना। और एक बात बताओ, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये है, है कि नहीं है, है ना, और ये इधर की तरफ जा रहे हैं महाशय, लेकिन माइनस का साइन हमने पहले ही ले लिया है। तो कुल मिला के ये कह सकता हूं मैं कॉस इन दोनों के बीच में क्या है, जीरो है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ये जो कॉस जीरो की वैल्यू है वन है, और ये माइनस थ्री थ्री या nine into ten to the power three, इसका जो वोल्टेज है वो आ जाएगा तुम्हारा Potential difference. ठीक है, तो मैं ये कह सकता हूँ जो B C minus B A है वो ये होगा। एक मिनट, एक बार करेक्ट कर लेते हैं। एक बात बताओ, बी सी का ज़्यादा होगा या बी बी का ज़्यादा होगा? जाहिर सी बात है बी बी का पोटेंशियल ज़्यादा होगा, यानी बी बी बोल लो या बी ए बोल लो, बी ए का ज़्यादा होगा। कम में से मैं ज़्यादा को माइनस करूंगा तो नेगेटिव में ही तो आंसर आएगा, तो इस तरीके से साइन ले लिया करो, नेगेटिव में आंसर आ गया। ठीक है my dear friend, my dear आलू, my dear कचालू, एवरीथिंग is fine. ठीक है, समझ में आ रहा है यहाँ तक, मस्ती आ रही है। एक और क्वेश्चन करते हैं एक्शन में। मान लो कि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये है, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है तुम्हें four into ten to the power three newton coulomb. एक और क्वेश्चन बना रहा हूं मैं यहाँ पे, है ना, वाइट पेन से बनाते हैं। चलो, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू इतनी दे रखी है हमको इसमें, और तुमसे बोल दिया है कि भाई साहब एक पॉइंट हमारे पास ए है, एक पॉइंट हमारे पास बी है, जिसके बीच की दूरी है टू मीटर। तो बताइए, तो बताइए B A minus B B क्या होगा? तो बताइए B A minus B B क्या होगा? देखो my dear friend, यहां तुम फंस जाओगे, यहां तुम फंस इसीलिए जाओगे क्योंकि तुम्हें पता है minus E dot D R cos theta formula होता है, यानी अगर मैं सिंपल भाषा में लिखूं तो ई आर कॉस थीटा होता है। ठीक है, अच्छा electric field four into ten to the power three newton coulomb दे रखी है, और हाँ इसका एंगल भी तो दे रखा होगा, एंगल है मान लो forty five degree, forty five degree angle दे रखा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स एक्सिस से ऐसे बनी है। तो हमें क्या करना है, हमें देखो हमें क्या करना है, एक तरीके से मैं कह सकता हूँ ई कॉस थीटा वाला कंपोनेंट ले ले रहा हूँ। अरे देखो ये ये वाला कंपोनेंट है इलेक्ट्रिक फील्ड ई, अगर मैं इसका एक कंपोनेंट ले लेता हूँ जो कि इस लाइन के पैरेलल होगा कुछ इस तरीके से, वो क्या हो जाएगा, ई कॉस 45 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। इसी कंपोनेंट को ले लेना है, इस वाले को, ई कॉस 45। समझ में आ गई बात? और ये जो किसके पैरेलल है, टू मीटर के, तो दोनों चीजें समझ में आ गई। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट तुरंत ब्रेक कर लिया करो जो कि जिन पॉइंट्स के बीच में तुम्हें पोटेंशियल निकालना है उस लाइन के पैरेलल हो, ठीक है। तो इस तरीके से लिखते हैं B A minus B B, और ये इस लाइन के पैरेलल है, और इसका हमने एक कंपोनेंट ले लिया टुचुक ऐसे, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ई था ऐसे, इसका मैंने एक कंपोनेंट ले लिया थीटा जो कि हमें 45 डिग्री दे रखा है, तो इसको मैंने बोल दिया ई कॉस थीटा। और मैंने यही बोला हुआ है कि भाई साहब एक पॉइंट यहाँ पे बी है, एक पॉइंट ए है, अब बता दो हमको इन दोनों के बीच का potential difference क्या है। तो B A minus B B पूछ रहा हूँ, अब की बार मैक्सिमम किसका होगा, बी ए का, मिनिमम किसका होगा, बी बी का, मतलब थोड़ा कम। तो B A minus B B क्या हो जाएगा, B A minus B B क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो साइन तो तुम्हें वैसे ही समझ में आ रहा है, तो साइन पॉजिटिव खुद ही कर लो यहाँ पे, है ना। वैसे सॉल्व भी करोगे तो भी कर पाओगे। और कॉस 45 की जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी यहाँ, ई आर यानी टू इंटू कॉस, साथ में ये कॉस 45 लेना ही है, ठीक है। समझ में आ गई मेरी बात, है ना। तो साइन है ना, तुम इस तरीके से भी देख सकते हो। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सारे सॉल्व होंगे और कोई परेशानी नहीं लेना। एक क्वेश्चन करते हैं ये वाला, और बढ़िया तरीके से करेंगे, और यहाँ से हम पार्शियल डिफरेंशिएशन भी सीखते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर हमको एक रिलेशन समझना होगा बढ़िया तरीके से, जब भी हम ये क्वेश्चन कर पाएंगे। जैसे कि मान लो पहले ये क्वेश्चन देखो, ये क्या कह रहा है, अगर हमको बी इस तरीके से दे रखा हो, पोटेंशियल इस तरीके से दे रखा है और पूछ रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड निकालूं, तो देखो इसमें एक्स टर्म भी है, वाई टर्म भी है, जेड टर्म भी है, और हमको पॉइंट्स ये दे रखे हैं, ठीक है, कि इस इस पॉइंट पर हमको पोटेंशियल चाहिए। तो इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आता है पार्शियल डिफरेंशिएशन मेथड। अभी अभी तुमने पढ़ा था ई इक्वल टू क्या होता है, minus D V upon D R, लेकिन यहाँ पर तुम इस तरीके से नहीं सॉल्व करोगे। यहाँ पर जो होगा वो होगा ये E X equal to minus D V upon D X पहला, ठीक है। ई वाई, अभी रुक जाओ सब समझ में आ जाएगा। E Y equal to minus D V upon D Y, ठीक है। दूसरा, तीसरा हो जाएगा E Z equal to minus D V upon D Z. Okay, एक बात सुनना मेरी प्रॉपर ध्यान से। अब मेरे पास बी क्या है, ये है। अगर मैं इसका ई एक्स निकाल रहा हूं, मतलब electric field in X direction, तो वो क्या हो जाएगा, डी, यानी डी नहीं पढ़ते इसको, पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ते हैं एक्चुअली में, तो इसको टेढ़ा सा डी बनाते हैं इस तरीके से। और बी की जगह क्या लिखेंगे, ten x square plus five y square minus three z square. Okay, अब यहाँ पर डी एक्स करना है, यानी कि partial differentiation with respect to x कर दोगे तो देखो होगा क्या, जब तुम ई एक्स सॉल्व करोगे तो वो आएगा तुम्हारा ट्वेंटी एक्स, ओके, अब प्लस देखो ये टेन एक्स स्क्वायर क्या करूंगा तो टू नीचे आ जाएगा, सेम डिफरेंशिएशन की तरह करना है, ट्वेंटी एक्स हो जाएगा plus five y square d x, इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन कुछ नहीं होगा क्योंकि ये वाई है ये एक्स है, जीरो हो जाएगा, है ना। प्लस या ऐसा कर लो माइनस थ्री जेड स्क्वायर और यहाँ पे क्या है डी एक्स है, ठीक है, यहाँ पे जेड है तो इसका भी कुछ नहीं होगा, जीरो हो जाएगा। सेम इसी तरीके से यहाँ पे ट्वेंटी एक्स आ गया। अब ई वाई निकालते हैं, लेकिन फॉर्मूला में क्या है माइनस भी है ना साथ में, तो यहाँ पे पहले पूरे में माइनस लूंगा इस तरीके से, पूरे में माइनस, तो तुम्हें समझ में आ गया ये तो सब जीरो ही है, तो माइनस जब मैं ले रहा हूँ तो सिर्फ इसी पे ले लूँ ना, ये तो सारा जीरो हो ही गया, ठीक है। ई वाई निकालते हैं तो माइनस सेम इसी तरीके से डी एक्स की जगह आप डी वाई लोगे, तो डी वाई से जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो एक्स स्क्वायर वाला भी टर्म जीरो, जेड स्क्वायर वाला भी टर्म जीरो, बचेगा कौन सा फाइव वाई स्क्वायर। चलो एक और बार मैं करके दिखा देता हूँ, ये टेन एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus five y square minus three z square, इसी तरीके से डी वाई पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। तो यहाँ से ई वाई क्या आएगा, इसका जब तुम डिफ्रेंशिएशन करोगे तो माइनस का साइन तो है ही है, साथ में सिर्फ वाई वाला कंपोनेंट बचेगा, तो इसको मैं ये लिख दूंगा five y square upon d y, और तो सब जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो शॉर्ट में सॉल्व कर दे रहा हूं मैं, ये हो जाएगा तुम्हारा माइनस का फाइव टू या टेन वाई, ओके, ई वाई। इसी तरीके से यहाँ पे मैं ई जेड लिखना चाह रहा हूँ, ई जेड में क्या आएगा, यहाँ पे एक्स है यहाँ पे वाई है, ये तो अपने आप जीरो हो जाएंगे, जेड कहाँ पे है सिर्फ ये वाला, तो जेड के लिए यही लेंगे माइनस डी और minus three z square. Short में लिख रहा हूँ मैं ऐसे ही, लिख तो इस, लिखते तो इसको पूरा है, ठीक है, लेकिन अब आपको समझ में आ गया होगा, और यहाँ पर डी जेड लिख देंगे तो ये क्या हो जाएगा ई जेड। मेंस में आते हैं ऐसे प्रॉब्लम्स और तुम्हें शॉर्ट में ही निपटाने होते हैं, है ना, NEET में भी आ जाते हैं कभी कभी, तो इस तरीके से ही सॉल्व करना। ये टू नीचे उतरेगा, थ्री टू जा सिक्स, माइनस का साइन पहले से ही है और यहाँ भी माइनस का है तो प्लस हो जाएगा, तो थ्री टू जा सिक्स जेड। तो यहाँ पे ई जेड क्या आएगा, ई जेड जो है सिक्स जेड आ जाएगा। अब तुम्हें वैल्यू भी दे रखी है देखो दोस्त, वन मीटर, टू मीटर, थ्री मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे ना आ, क्या बोलते हैं वेक्टर फॉर्म में लिखी रहे हैं तो आई कैप जे कैप भी लगा लिया करो तुम, आई कैप जे कैप और ये हो जाएगा तुम्हारा के कैप, ठीक है। कैप लगाना बहुत जरूरी है, मैं बताना भूल गया था क्योंकि E x E y E z है तो डायरेक्शन पर वेक्टर भी लगा लो, है ना। तो यहाँ पे भी आई कैप आएगा और ई वाई पर भी जे कैप आएगा, तो इसको मैं बोल दूंगा जे कैप और इसको बोलेंगे हम के कैप, ठीक है। तो अब मैं अगर इसको पूरे तरीके से सही से लिखना लिखना चाहूँ, ऐसे लिखूंगा, ई नेट जो आया वो आया यानी माइनस का टेन वाई, पहले आ, पहले आई वाला लिखो, आई वाला क्या आया था अपना, अरे कहाँ गायब हो गया, ये रहा minus twenty x, minus twenty x i cap, ठीक है। तो इसको लिखो minus twenty x i cap plus ये वाला क्या हो जाएगा, आ, प्लस प्लस नहीं है, माइनस का ही साइन है, यहाँ पे माइनस का ले लो, माइनस टेन वाई कैप यानी वाई के साथ जे कैप। अब आएगा तुम्हारा plus six z k cap, ठीक है। अब ई नेट अगर तुम लिखोगे तो यहाँ ऐसे लिखोगे माइनस ट्वेंटी, एक्स की वैल्यू क्या लेनी है वन मीटर, तो ये तो माइनस ट्वेंटी आई कैप हो जाएगा सिर्फ, माइनस टेन बाई, बाई की वैल्यू टू मीटर लेनी है तो ये भी माइनस ट्वेंटी जे कैप हो जाएगा, ठीक है, plus six into z, six z के साथ थ्री लेना है तो सिक्स थ्री या एटीन, या एटीन लिख दो, एटीन के कैप। तो आंसर इस तरीके से आएगा माय डियर फ्रेंड, आंसर इस तरीके से आएगा। तो ये है तुम्हारा मैजिकल आंसर, है ना। अच्छा समझ में आ गया होगा ये, और देख लो एक बार स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो तुम लोग। अब देखो सबसे बढ़िया चीज सीखने के लिए आ गए हैं हम। अब यहाँ पे पोटेंशियल, इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में जानते हैं। किसके बारे में? इक्विपोटेंशियल सरफेस। आखिरकार ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है क्या? सर आप बार बार बता रहे थे, अब हमको समझाओ ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है क्या। जैसे कि मानो ये मेरे पास कोई प्लस क्यू चार्ज है, मान लिया इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ ऐसे निकलेंगी रेडियली आउटवर्ड्स, ओके ओके, है ना, इस तरीके से निकलेंगी। अब मेरे को एक बात बताइए आप, अब मेरे को एक बात बताइए, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि मेरे को इलेक्ट्रिक फील्ड्स चाहिए, ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड्स हो गई। अब मैंने मान लो कि इसके कौन, इसके इर्द गिर्द मैंने कॉन्सेंट्रेटेड, कॉन्सेंट्रिक सर्कल बना दिए, कॉन्सेंट्रेटेड नहीं कॉन्सेंट्रिक, गलती से निकल गया, ठीक है, ये मैंने कॉन्सेंट्रिक सर्कल बना दिए, है ना। ध्यान देना माय डियर फ्रेंड्स, इन सर्कल के हर पॉइंट पर, एक्चुअली में ये सर्कल नहीं होंगे, ये स्पेयर होंगी, क्योंकि ये चार्ज ना पूरा स्पेयर है और स्पेयर के इर्द गिर्द इस, इस तरीके से ऐसे ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहे होंगे, और जब इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहे होंगे तो हम क्या बनाएंगे, उसके आसपास स्पेयर बनाएंगे। कुछ इस तरीके से सोचो, जैसे कि ये मेरे पास हेमिस्फीयर है, इसके इलेक्ट्रिक फील्ड टुर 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 ऐसे निकल रहे होंगे सब जगह से, तो इसके आसपास इसका कॉन्सेंट्रेटेड, कॉन्सेंट्रिक स्पेयर बनाऊंगा मैं, क्या बनाऊंगा, स्पेयर, ठीक है। तो स्पेयर के ऊपर, तो इस स्पेयर के ऊपर क्या आएगा, सब पर पोटेंशियल जो है सेम होगा, क्या होगा, सबका पोटेंशियल सेम होगा, है ना। इसी चीज को बोल देते हैं हम इक्विपोटेंशियल सरफेस, या किताबी भाषा में बोलें तो ऐसे कहते हैं the surface which is the locus of all point, the surface which is the locus of all point which are at the same potential. मतलब ऐसा सरफेस, ऐसे पॉइंट्स के लोकस से बना हुआ सरफेस जहां का पोटेंशियल सारा सेम होता है, है ना, उसी को हम बोल देते हैं इक्विपोटेंशियल। तो अगर मैं एक सरफेस बनाता हूं यहाँ पे स्फेरिकल, इसके आसपास जितने भी पॉइंट आ रहे हैं इस, इस पर, इस स्फीयर पर जितने भी पॉइंट आ रहे हैं ना ऐसे ऐसे, उन सबका पोटेंशियल सेम होगा। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ इस, इसका इक्विपोटेंशियल सर, इसका मतलब अगर एक पॉइंट यहाँ ले लिया, एक पॉइंट यहाँ ले लिया, तो दोनों का पोटेंशियल क्या है, सेम है, बी सेम, यहाँ पे लिख दो बी सेम, ठीक है। इसी तरीके से अगर मान लो अगर मान लो, रुक जाओ, ग्रीन पेन से मनवाएंगे, अगर मान लो मैंने, अगर मान लो मैंने एक पॉइंट यहाँ ले लिया इसी सरफेस पर और एक पॉइंट यहाँ ले लिया, तो इन दोनों का इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होगा, सेम हो जाएगा। देखो इसी, इस तरीके से यहाँ पे भी लिख रखा है, है ना, लिख रखा है कि नहीं लिख रखा, देख पा रहे हो, ठीक है। कोई भी पॉइंट ले लो इस सरफेस पे, इनका इक्विपोटेंशियल क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका इक्विपोटेंशियल सरफेस सेम हो रहा है। और यहाँ से एक और चीज से देख सकते हो वेरीफाई करने के लिए, मान लो यहाँ से मैं आर डिस्टेंस दूरी पर कोई भी पॉइंट ले लूं, कोई भी पॉइंट ले लूं, कहीं पे भी ले लूं, पर आर डिस्टेंस दूरी हो तो उसका क्या होगा, B equal to K Q upon R. तो इसका मतलब तुम्हें समझ में ही आ रहा है कि हर पॉइंट पर यहाँ पे जो स्पेयर बनेगा वो के क्यू अपॉन आर होगा, जो कि सेम होगा, ठीक है। डिपेंड किस पे कर रहा है, distance from the charge and to that point. समझ में आ गई मेरी बात। अब देखो माय डियर फ्रेंड, इसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है इक्विपोटेंशियल सरफेस की, हमें वो भी समझनी होगी। जैसे कि two equipotential surface can never intersect, दो इक्विपोटेंशियल सरफेस कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी याद हो गई, समझ में आ गई क्यों नहीं करेंगे, इसके पीछे का कारण ये है, अगर मान लो दो इक्विपोटेंशियल सरफेस इंटरसेक्ट कर रहे हैं, एक ये रहा है ना, दूसरा ये रहा, इंटरसेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एक ही पॉइंट कॉमन आ जाएगा, और यहाँ पर अगर कैसे भी करके ये इंटरसेक्ट कर जाते हैं तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। एक पॉइंट आ जाएगा और एक पॉइंट की वजह से दो टेंजेंट आ जाएंगी और दो डायरेक्शन मिल जाएंगी, सेम इलेक्ट्रिक फील्ड जैसा केस हो जाएगा, है, जो कि पॉसिबल नहीं है, है ना। इसीलिए ये लोग टकराते नहीं है एक दूसरे से। अगर इसका इक्विपोटेंशियल सरफेस है, अगले वाले का यहाँ कहीं होगा, ठीक है, वो, वो इसके जस्ट पैरेलल होगा या कह सकते हैं जस्ट कॉन्सेंट्रेट होगा, है ना, जिसकी वजह से कोई भी इक्विपोटेंशियल सरफेस इंटरसेक्ट नहीं करते। इस प्रॉपर्टी को उसी तरीके से समझ लो जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में तुमने समझा था याद करने के पर्पज से। Always the electric field is perpendicular to an equipotential surface. देखो इसमें भी तुम देख पा रहे हो चार्ज अपना प्लस क्यू है, है ना, रेडियली आउटवर्ड इस तरीके से आउटवर्ड आउटवर्ड, और इक्विपोटेंशियल सरफेस जब मैं बना रहा था तो सर्कल बना रहा था, और ये हमेशा लाइन जो निकलेंगी वो परपेंडिकुलर ही होंगी इसके भी सरफेस के, ठीक है। तो यहाँ पर यही लिखा है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होंगी वो हमेशा परपेंडिकुलर होंगी इक्विपोटेंशियल सरफेस के, इस डायग्राम में भी देख सकते हो तुम, ठीक है। आगे देखो, the equipotential surface are of concentric sphere cell for a point charge. अब ये भी बार बार देख रहे हो, ये पॉइंट चार्ज है, तो इस पॉइंट चार्ज की वजह से जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा वो कैसा होगा, स्पेरिकल सेल्स होंगे, है ना, इस तरीके से स्पेरिकल सेल, स्पेरिकल सेल, ये थोड़ा गड़बड़ बन गया पर माफ करना, इसी तरीके से है क्योंकि बार बार यही पढ़ रहे हो तुम। अब देखो, the potential is constant inside a hollow charge spherical conductor, ठीक है। जैसे कि मान लो मेरे पास ये कोई होलो कंडक्टर है।
देखो the potential is constant inside a hollow charged spherical conductor. अब कोई चार्ज स्फेरिकल कंडक्टर है जो कि होलो है, तो अंदर तो कोई चार्ज नहीं होगा, समझ रहे हो ना मेरी बात, अंदर तो कोई चार्ज नहीं होगा, तो उसमें क्या हो जाएगा, इसमें इस केस में जो है पोटेंशियल यहाँ पे कांस्टेंट होगा, फॉर्मूले से हम लोग देख भी चुके हैं। अब देखो क्या कह रहा है, this can be treated as equipotential volume, है ना, no work is needed to move a charge from the centre to the surface. अगर मैं सेंटर से सरफेस पर कोई भी चार्ज ले जाता हूं, सेंटर से सरफेस पर अगर मैं कोई भी चार्ज ले जाता हूं तो कोई भी यहाँ पे काम हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा ना, क्योंकि यहाँ पे पोटेंशियल ही नहीं है, या कह लो पोटेंशियल इक्वल है। अभी मैं बताऊंगा जिस सरफेस पर पोटेंशियल इक्वल होता है, जैसे कि मान लो ये पोटेंशियल एक बी वन और बी टू इक्वल है, तो यहाँ पे B two minus B one करूंगा तो क्या हो जाएगा, potential difference जीरो हो जाएगा, delta B equal to zero, है ना, बी टू वन। अच्छा, और वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू डेल्टा बी। जब डेल्टा बी जीरो हो रहा है तो पूरा काम तो जीरो हो ही जाएगा ना, समझ में आ गई बात। इसी तरीके से ये मेरे पास कोई स्पेयर है, इसके अंदर पोटेंशियल कांस्टेंट है सब जगह पूरे पे, क्योंकि चार्ज बाहर की तरफ चला गया है, है ना, तो पूरे स्पेयर पर जो है पोटेंशियल क्या हो जाएगा, B equal to K Q by R, ठीक है, इनसाइड दिस पॉइंट और इस सरफेस पर भी, ठीक है। तो यहां से यहां तक अगर मैं किसी चार्ज को ले जाऊंगा, जब कोई पोटेंशियल नहीं है तो काम तो होगा ही नहीं, जाहिर सी बात है। तो वर्क डन यहाँ पे लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ मैं, Q delta B, delta B क्या है, जीरो, इस वजह से क्या है, वर्क डन भी जीरो। तो वही पॉइंट्स लिखे हुए हैं सारे बार बार, है ना, बस समझना है तुम्हें इन्हें अच्छे तरीके से। अच्छा, एक और चीज देखते हैं, the equipotential surface direction is from high potential to low potential. जैसे कि जैसे कि अभी प्लस क्यू का चार्ज लेके चल रहे हैं, ठीक है, तो होगा क्या, ये हमारे पास चार्ज है, ये हमारे पास चार्ज है, चार्ज है, तो मान लो कि इक्विपोटेंशियल सरफेस पे हमें बनाना है, तो पहले मैं यहाँ पे बनाऊंगा ना, ये जो इक्विपोटेंशियल सरफेस हो गया वो क्या बता रहा है, हाई पोटेंशियल बता रहा है यहाँ पे। अच्छा, उसके बाद अगर मान लो मैं थोड़ी सी डिस्टेंस चलता हूँ, थोड़ी सी डिस्टेंस चलता हूँ, तो यहाँ से आर डिस्टेंस बढ़ जाएगी ना अपनी, आर डिस्टेंस बढ़ गई, तो यहाँ से जो पोटेंशियल ड्रॉ होगा वो क्या होगा, ठीक है, कम हो जाएगा थोड़ा। तो जो इक्विपोटेंशियल सरफेस बनाएंगे हम कुछ वेव्स की तरह, देखो समुद्र में तुमने कभी कंकड़ फेंका होगा तो ऐसे ऐसे करके वेव्स बन जाती हैं, ठीक है, सर्कुलर वेव बोल दो उन्हें, कॉन्सेंट्रिक वेव बन जाती हैं। तो इक्विपोटेंशियल सरफेस भी इसी तरीके से बनाया जाएगा। समझ में आ गई बात। अब देखो, any plane that is normal to the field direction is an equipotential surface in a uniform electric field. यानी कि मान लो कोई भी प्लेन है तो that is normal to the field direction.
is an equipotential surface in a uniform electric field. जैसे कि मान लो ये हमारे पास यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। अब इस यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का कोई भी प्लेन बना लूं मैं, मान लो ऐसे नहीं समझ में आएगा तुम्हें, मान लो आ, जैसे कि ये मेरे पास न्यूटन क्रेडल है, इसे तुम एक तरीके से मान के चलो ऐसे ऐसे करके इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रही है, पूरे में निकल रही है, ठीक है, बहुत सारी निकल रही है। तो मैं अगर उस पर पूरा कोई भी प्लेन बनाता हूँ, इसका जो इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ किया जाएगा वो एक प्लेन होगा। तो मैं प्लेन बोर्ड पे तो ड्रॉ नहीं कर पा रहा, है ना। मान लो कि यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रही है जो कि यूनिफॉर्म है, तो इसमें एक इस तरीके से प्लेन होगा। कैसे? इस तरीके से, है ना। और इस पूरे प्लेन को नॉर्मली ड्रॉ करूंगा मैं इन लाइंस के, और इन लाइंस के जब मैं नॉर्मली ड्रॉ करूंगा तो इक्विपोटेंशियल सरफेस ही हो जाएगा ये। इसके, इस प्लेन के हर पॉइंट पर, जो सरफेस पर, इस पॉइंट, इस प्लेन के यानी इस सरफेस के हर पॉइंट पर इक्वल पोटेंशियल होगा। बात समझ में आ गई? इक्वल पोटेंशियल होगा, इसीलिए हमने इसको बोल दिया इक्वल पोटेंशियल। लिख देते हैं एक मिनट, ओके। अब मेरे को एक बात बताओ, अगला पॉइंट देखो, the equipotential surface is a sphere for an isolated point charge. अभी अभी मैंने बताया पॉइंट चार्ज के बारे में, तो मैं बहुत बार बता चुका हूं, ठीक है, अब ड्रॉ करने की कोई जरूरत नहीं है। तो it means that the concentric sphere around the point charge contain different equipotential surface. सही बात है, वही बात है कि हमने भाई साहब एक पॉइंट चार्ज ले लिया है और उसके जो कॉन्सेंट्रेटेड स्फीयर हैं उसके आसपास, ठीक है, वो क्या है, डिफरेंट इक्विपोटेंशियल सरफेस। एक एरा पहला, इसके बाद दूसरा डिफरेंस है। इसी तरीके से बहुत सारे ड्रॉ कर लो, तीन चार पांच ड्रॉ कर लो, ये फालतू की लाइन है, मतलब की नहीं है कोई, ठीक है, ज़्यादा फोकस मत करना इस पर। The spacing between the equipotential surface enable us to identify strong and weak field region. It means E equal to minus dB upon dr. ये तो तुमने इक्वेशन अभी अभी देखी, यहाँ पे तुम्हें क्या पता चल रहा है, E is inversely proportional to R। और वो यही बात कह रहा है, the spacing between the equipotential surface enables us to identify strong and weak field region. जैसे कि मानो आ, जैसे कि मानो ये मेरे पास पॉजिटिव चार्ज है, ये मेरे पास नेगेटिव चार्ज है, और पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड्स बाहर की तरफ निकलेंगी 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 इस तरीके से, ठीक है, और नेगेटिव चार्ज की वजह से अंदर की तरफ, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ। अब इन यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जाएंगी, मैंने बनाई थी, अब मैं बार बार नहीं बताऊंगा, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। तो देखो होता क्या है, ऐसे बनेंगी, है ना। होता क्या है, एक बात बताना, क्या कह रहा था, spacing between the equipotential surface enable us to identify strong and weak field region. अब यहाँ पे मैं कह सकता हूँ, ये थोड़ी लाइन मैंने एक्स्ट्रा निकाल दी है, इसको रफ करते हैं।
यहाँ पे मैं पूछना चाहता हूं तुम्हें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किधर स्ट्रॉन्ग लग रही हैं? जाहिर सी बात है इधर की तरफ लग रही हैं क्योंकि बेंड हो रही हैं। तो मैं यहाँ पे जब इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ करूंगा तो वो कुछ इस तरीके से ड्रॉ होगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से, है ना, इस तरीके से दिख रहा है, इस तरीके से दूर दूर जाऊंगा तो फैलता जाएगा, यानी कि इन दोनों के बीच में देखो गैप कम है, तो यानी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं, ठीक है। जितना ज्यादा इक्विपोटेंशियल सरफेस में गैप कम होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस उतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाएगा, और गैप जितना ज्यादा बढ़ जाएगा, जैसे कि ये गैप बढ़ चुका है, ठीक है, ये आर डिस्टेंस मान लो आर वन और ये आर टू मान लो, तो आर टू क्या है, छोटा है, आर वन क्या है, बड़ा है, तो जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ यहाँ पे कम है, यहाँ पे ज्यादा है, तो वही चीज लिखी हुई है। इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ कब ज्यादा होगी, जब आर की वैल्यू छोटी होगी, तो आर की वैल्यू छोटी, इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा। बात पल्ले पड़ रही है या नहीं पड़ रही? उम्मीद है कि पड़ रही होगी। आगे देखो, Equipotential surfaces of various charge system. जैसे कि मान लो मेरे पास बहुत बहुत तरीके के चार्ज सिस्टम होते हैं। पहला, बार बार इसी का एग्जांपल ले रहा हूं मैं, प्लस क्यू चार्ज मान लो, है ना, इसकी वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे ड्रॉ होगा, ढंग से बनाते हैं थोड़ा। पहला क्या है, प्लस क्यू चार्ज, और इसकी वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे होगा, आउटसाइड आउटसाइड आउटसाइड, ठीक है, इस इस तरीके से। समझ में आ गई बात? अब ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड ड्रॉ किया है, इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे ड्रॉ करोगे, ऐसे, है ना, इसके कॉन्सेंट्रेटेड, कॉन्सेंट्रिक, क्या यार कॉन्सेंट्रेटेड कॉन्सेंट्रेटेड हो रहा है, ये देखो, ठीक है। इसी तरीके से दूसरा क्या हो जाएगा, ये minus Q, inward, inward electric field, inward, inward, equipotential surface कैसा, इसी तरीके से सेम सेम इसी तरीके से, है ना, समझ गए बात। अच्छा, अभी अभी मैंने बताया तीसरा, अगर मान लो हमारे पास तीन चार्ज हैं, प्लस क्यू, तीन नहीं दो ही हैं अभी, माइनस क्यू, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो ड्रॉ करना आता है सबको, प्लस क्यू से निकलती है, नेगेटिव में एंटर एंटर एंटर, ठीक है, इसी तरीके से। ओके, इस मजे आ रहे हैं, इसको बना दो ट्र, ट्र, ओके, यहाँ से निकलेगी, यहाँ से निकलेगी, यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी। तो हो क्या रहा है, अगर मैं बोलूंगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ देखो, मैंने यहाँ देख ली, ठीक है, तो मैंने यहाँ से एक सर्कल बनाया ऐसा, यहाँ पे स्ट्रेंथ कम है तो डिस्टेंस भी बढ़ जाएगी ऐसे, ठीक है, ऐसे ही सेम। चलो मैं ग्रीन पेन से बनाता हूँ, हम पे कलर की कमी है क्या, एक ऐसे बनाता हूँ ग्रीन पेन से, ऐसे, फिर ये स्ट्रेंथ बढ़ेगी, स्ट्रेंथ वहाँ पे कम है ना इलेक्ट्रिक फील्ड की, तो दूर गैप हो जाएगा थोड़ा। ये प्रॉपर्टीज हैं लाइन ड्रॉ करने की, इस तरीके से, ठीक है, समझ में आ गई बात, कैसे दूर भगा रहा हूँ। ऐसे ही यहाँ पे देखो, है ना, इस तरीके से डॉट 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 करके होगा। देखो जैसे जैसे मैं दूर जाऊंगा तो ये जो है उधर की तरफ फैलता जा रहा है, इस तरीके से मकड़ी का जाल सा बन जाएगा एक पूरा ऐसे, ठीक है। अच्छा, अगर मैं तुमसे पूछूं, अगर मैं तुमसे पूछूं कि भैया मेरे पास एक वायर है जो कि पॉजिटिवली चार्ज है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो तुम सबको पता है ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी। तो इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे ड्रॉ करना है, इसके परपेंडिकुलर। पहला रूल क्या है इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ करने का, ठीक है, ये क्या है, इक्विपोटेंशियल सरफेस है ये दोनों। ओके, अगर मैं तुमसे पूछूं कि नहीं भाई साहब मेरे पास तो एक सीट है, इसको मैं बोलूंगा सीट, चार्ज सीट, ठीक है, चार्ज सीट, ठीक है, थिन चार्ज सीट। अब इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे होगा पूरी सीट की वजह से बाहर की तरफ, ठीक है। ड्रॉ नहीं हो रहा लेकिन मैं करके दिखाऊंगा तरीके से, ठीक है। ऐसे सीट रखी हुई है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे निकल रही हैं। इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे बनेगा, एक पूरा प्लेन ही तो बनेगा, तो वो प्लेन कैसा बनेगा, वो प्लेन इसी तरीके का बनेगा सेम ऐसे, ठीक है, ऐसे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, ऐसे ही वो प्लेन बनेगा। ये थोड़ा यहाँ से गलती हुई, एक सेकेंड, गल, गल, गलत प्लेन बन गया, हाँ इस तरीके से वो प्लेन बनेगा ऐसे, ठीक है। अगला इसी तरीके से बना दो, ओके, ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है। अच्छा, आगे देखते हैं क्या है। अब बात आती है Electric Potential Energy की। Electric Potential Energy आखिरकार होता क्या है, देखो चलो इसको मैं आगे कंटिन्यू करता हूं, ठीक है।